17 गरतन दिवस के उसर पर जिला अधिकारी के विजिन रिपांडे ने शनिवार को जिला अधिकारी कारियाले पर दोजारोहड किया दोचार रोषड के बाद जिलादिकारी ने कारियाल परीसर में उपस्तित हुए सभी अधिकारी देश के आजादी में इस शहीद परिवारों के सदस्यों करमचारी और नागरिकों को देश के परतिक कर्तव या निश्टा के शपत दिलाई इसके बाद इसकूली चाठ चात्राओं और दिश्टी बादित चात्रों ने कारिक्रम परसुत किया जिलादिकारी ने इस दोरान देश की आजादी और गरतंत का अर्थ बताया इस उसर पर विविन विवागों के समधित अधिकारी करुचारी विविन विद्यालों के चात च मैं इसी परिसे रबाए निटोंगे लिए अजिरा पशाजन के सब्सक्राइब जाने जाने तब शुब आशिश मांगे आने तब जर्गाता प्रनगरमंगर दायत जय है आलत भात्य पिताता हुआ है में सब्सक्राओं तरीव हम बारत के लोग बारत के एक संपूर्ण प्रगुत्व संपन समाजवादी पत्न पेट लोगतांत्रमक गणराज बनाने के लिए तता उसके समस्नागरिकों को समाजिक आर्दिक और राजनेति ज्याय विचार अभीवेक्टी विश्वास भार्म और उपसनागी वतंतरता प्रतिश्चा और आवसर की समता प्राप कराने के लिए उन सब के समें वेक्ती की गरिमा और राष्ट की एक्ता और अकंड का सुनचित कराने वाले बंदुत बढ़ाने के लिए अपने इस सम्विदान सभा में इतद्वारा इस सम्विदान को इस सम्विदान को अंगीति अधिनियविद और आफ मार्पट करते हैं जैहिन जैवारी अरकामानि जलाद कारी महदाना उनका समान किया जा रहा है यह बहुत पूर और अवसर है जब हम सब इसको याद करते हैं उनकी कुर्बानियों को याद करते हैं और आट जिसकाथ से इसमिश विश वेह नम गलापार पिकास और प्लेट को पाज़ पाज़ पर दसर हो रहे हैं सदितता के साथ अपने जीओं का लेह में कर रहे हैं कि अधे बादा आधिकात अधर नुजियों को साथ से रहन के अधे रहा हुआ करते हुए आजगा रहे हैं अधे बादाइंगे कि वे शल्गनाट का अधे जाए कि अधे शुद्र है रोल शेहरो गल्लियों गल्लियों प्याइड की फूलिक आएंगे शेहरों बारत के बच्चे मिलकर गीत खुशी के गाएंगे गीटो गलियों प्यार के पूले खिलाएंगे हम बारत के बच्चे मिलकर गीत खुशी के गाएंगे विद्षकुषि दुयारे गांधी के मत्यर वाले हैं हिंदिरा के है आके तारे देश के हम रखे वाले हैं पानी थी आः! मैं मारो मजे! आः! मत मारो मजे! आः! मैं मारो मजे! ठहराओ! कब तक रहेंगे हमी की गुलावी अब में गतना में करना होगा वहाँ तुम सबको देख लेगा देख लेगा पुमी हुई आजादी की खीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में डानी थी चमकुदी संसंतावर में यह तलवार पुरानी थी बुंदे लेहर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो चासी वाली गानी सोने फिर गुटी डानी थी पुर्णी भारत में आई फिर से नहीं जमानी थी उनी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमत की संसंतावन में लेहतर बार पुरानी थी बुंदे लेहर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वो का खूब आई है आई है आई है चिप्प है है साथ समंदर पार गया तूं हमको जिन्दा मार गया तूं खूल के रिस्ते तोड़ गया तूं सक्षों में आऊशं छोल कराता कम खाते हैं कम सोते हैं बहुत जिनाता हम रोते हैं चिखी आई है चित्थी आई है आई है चित्थी आई है चित्थी आई है चित्थी आई है चित्थी आई है परिवार का सभी सदसिगन यहां आई है बच्छों मेडिया सातियों सबको कारी करें पर स्वागत करता हूँ सत्तर वर्स हम लोग उजर चुके हैं लोगतंतर होने के बाद हम लोग दुनिया के सबसे बड़ा लोगतंतर देश है इस पर गरव होना चीए था ताकि कितने देश जो आपका इत्यास में तोड़ा पलड के पीछे जाने चाहता हूँ देखने चाहता हूँ यह जो आजादी के लड़ाई वो जो हम लोग के सामने जो बच्चे भी पेश कियें 1857 से लेके लगातार 1500 साल 200 साल के बाद हम लोग आजादी मिली है लगातार लडने के बाद उस समय से डीट सो साल दौ सो साल हम लोगे एक ही चीज़ के लडाई था लोग कंत्र होने था ताकि हम देख चुके हैं बारत में कितने भी लोग रूट लेते थे सत्था करने के लेते थे 200 साल तो अंग्रेजी ने सफ़ता किया उसके पहले मोगल राज ने सफ़ता किया उसके पहले वीबिन ने चोटे चोटे राज लोग अफ़कान से इधर से उधर से राज किये उसके पहले पलट के देखेंगे हम लोग इंदस वैली में और कैसे कैसे रहें वो हमेशा हम लोगतंतर मुलक रहे हैं उसके बाद फिर दुबारा हम लोगतंतर बनाने के लिए बहुत लोग प्रयास किये उस समय में जो सरकार के सामने बहुत सारे आप्षन थी ताकि आसपास उस समय में चीन ता रचिया कर राड़ीemploy और आगे ऑगे आगे तागे निर्ने लेना बहुत आसानी होता है 5-5 साल तो सरकर पलटने के कोई मतलब नहीं रहता है पचा साल 100 साल एकी सत्ता में रहते है तो बहुत तेजी से जो भी चाहता है जो सकता में आदमी उसी साब से विकास हो जाता है बट बहुत सोच उछार के बाद सभी लोग एकीमत से थेकिए हम लोगतיתי विकास्त से बहुत जरूरी यहाँदी वह भी जो जनता का सावागी तागी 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 तमाम देश से लेके हम लोग का दिये हैं। इसलिए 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 इतने साल के बाद भी हम लोग मजबूत हैं आगे बाड़ रहे हैं। जिद्धी हैं। वैसे जो मान लेजे हम लोग का जो गन तंतर करते हैं। परदान मंतरी, राजपाल महोदे, राश्टरपती जी और जी कितने लोग, उन लोग कैसे चुनना है, कैसे सत्ता में आना है। उसके बाद संसो दन के बाद जो पंचाय तिरा चालू हुआ है, परदा जी तरफ बावतगीदा मानें, बाइबल मानें, पुरान मानें, वही हम देश का एक पुनीद किताब है। उसी के साफ से हम लोग का चलता है। उस पर तब सभी लोग पूचे थे हैं। बिमरामित्गर जी से यह आपका जो आपने बनाये, बहुत अच्छा बनाया है। इस मूलबूत अधिगार है, मूलबूत अधिगार का कोई अहित होता है तो तुरंट हम लोग रिट के जरिये से सुप्रिम गोट हाई गोट जा सकते हैं। फिर पूचे थे, इस पर क्या खूबी है, तो ठीक है, मूलबूत अधिगार तो ही है। जो किसी भी देश में ऐसे नह है, उसी के अंदर मानने जो भी आदमी आहत होता है, उसी सुप्रिम गोट का सामने होकर के अपने आदार को क्लेम कर सकता है। ये बड़ा कहीं किसी भी देश में नहीं है, और मैं बस आपके साथियों, आपको याद दिलाने चालता हूँ, ये भी है कहानी है, जो एक दिन का सुव पोचे थे जावलाल नेरों जी से पत्रगार लोग्य कोई को अब यहांभी जो न्यत्रकला कितने हुआ है उसी पे बार बार मजिक्र करते हैं, बारत माता किजी बारत माता क्या मतलब है, बारत माता क्या है, कोई भगवान है, कोई मूर्ती है, कोई पूजा करने के चीज़ से क्या चीज़ है, नैस के बता है, बारत माता मतलब ठीक है, जमीन भी है, मिट्टी भी है, उससे बड़ा है, हम लोग है, नागरिक है, एक देश नागरिक से बनत का अमेरिया का डालर का रेट बराबर था यानि भारत का एक रुपया अंग्रेजी के एक डालर का बरावर था आज एक रुपया हमारा मतलब उनका युई-ज्व का दूसरा का उंगली दिखाते रहते हैं ये कमी है वो कमी है वो कभी भी पलटके नहीं देखते हैं हमें क्या करना है देश के लिए हमें पुछते हैं हमेशे तो फिर देश हमें के लिए क्या दिया तो वापस देश के लिए क्या कराना है एक मूलबूत अधिगार के सास्यात कर्तव ये भी है उसे दिया हुआ है कांशुशन में हम बूल जाते हैं कर्तव ये क्या है कर्तव ये में यही चीज है देश का, देश भावना का मान संबान करना तमाम साथ आठ उस पर बिंदू है, उससे बहुत मैं तो बिंदू में बानता हूँ, जो स्ट्राइब टो अचीव एक्सलेंस इन इवरी फील्ड, यानि जो आदमी कर्मत तरीक से जो काम करता है, वो भी इनका मूलबूत जूटी में आ जाता है.